नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस Youtube channel में। कक्षा दस के साइंस में हम यहाँ पे अनसॉल्व पेपर हल करवा रहे थे। सेट नंबर तीन चल रहा था। भौतिक विज्ञान खत्म हो गया था, रसायन विज्ञान खत्म हो गया था, जीव विज्ञान शुरू करना था। जीव विज्ञान के यहाँ पे खंड ग है, शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं नौ नौवें प्रश्न से इसकी शुरुआत होती है। पहला प्रश्न है, क्लोरोफिल अवशोषित करता है। तो क्लोरोफिल किसको अवशोषित करता है? जल को, खनिज लवण को, प्रकाश ऊर्जा को, ऑक्सीजन को। तो इसका सही जवाब है प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करता है। गा वाला प्रश्न देखते हैं, जैव विकास का सिद्धांत प्रतिपादित करने वाले वैज्ञानिक का क्या नाम है? तो इसका सही जवाब है चार्ल्स डार्विन। पहला वाला विकल्प सही है। अगला वाला क्वेश्चन देखेंगे कि मानव भ्रूण, मानव में भ्रूण का पोषण मिलता है किस? इसका सही जवाब है प्लेसेंटा से। दूसरा वाला। अगला वाला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विषमपोषी नहीं है? कौन सा विषमपोषी नहीं है? तो मनी प्लांट जो होता है वो स्वपोषी पौधा है, विषमपोषी यानी परपोषी पौधा नहीं होता है, बाकी सब परपोषी हैं। सो दोस्तों, आप लोगों को भी बहुत समस्या होती होगी बायोलॉजी को पढ़ने और समझने और याद रखने में, तो आपको कोशिश करनी चाहिए पढ़ने की। लगातार कोशिश करने से ही आप कुछ न कुछ बेहतर कर पाएंगे, बिना कोशिश के आप बहुत ज़्यादा मुश्किल में पड़ जाएंगे। तो कोशिश कीजिए और याद कीजिए। दसवां क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दो नंबर का क्वेश्चन है, कहा जा रहा है डायफ्राम का क्या होता है और कहाँ पाया जाता है? तो इसका उत्तर देखेंगे। डायफ्राम क्या होता है? मानव के वक्ष गुहा एवं उदर गुहा के बीच स्थित कंकाल पेशियों से बनी एक अंत आंतरिक चादर की झिल्ली होती है। तो ये एक आंतरिक कंकाल पेशियों से बनी एक आंतरिक चादर की झिल्ली होती है जो वक्ष गुहा यानी कि सीने और उदर यानी कि पेट यानी सीने और पेट के बीच में स्थित होती है। अगला जो क्वेश्चन देखते हैं, ये भी दो नंबर का क्वेश्चन है। कहा गया है पुनरुद्भवन यानी कि पुनर्जनन को उदाहरण देकर समझाइए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पुनरुद्भवन क्या होता है, चित्र के माध्यम से समझे। यहाँ पे एक प्लेनेरिया का एक जीव है, प्लेनेरिया, इसके अगर तीन टुकड़े कर दिया जाए तो हर एक टुकड़ा एक नए जीव में बदल जाता है। यही चीज़ को पुनरुद्भवन कहा जाता है। यदि किसी जंतु को किस, किसी जंतु के किसी भी भाग को काटकर सामान्यतः नए ज, नए जंतु की उत्पत्ति होना पुनरुद्भवन या पुनर्जनन कहलाता है। ये हाइड्रा और प्लेनेरिया आदि में होता है। बस आपको इतना सा लिख देना है। अगला प्रश्न हम देखते हैं कि विषमपोषी पोषण क्या है, इसका एक उदाहरण दीजिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि विषमपोषी पोषण क्या होता है। स्वपोषियों के विपरीत आपको ये नहीं लिखना है। कुछ जीवधारी जो अपने भोज्य पदार्थों का निर्माण स्वयं नहीं कर पाते हैं तथा भोजन के लिए अन्य जीवों या स्वपोषियों पर निर्भर होते हैं, ऐसे जीव विषमपोषी या परपोषी कहलाते हैं और इस प्रकार के पोषण को विषम पोषण या पर, परपोषण कहा जाता है। और इसके अंतर्गत ठीक है क्या होते हैं, शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी, ये सब आते हैं। आप यही उदाहरण के रूप में लिख सकते हैं।
अगला वाला जो प्रश्न है वो चित्र बनाने वाला है। ग्यारह नंबर का का नंबर प्रश्न, इसमें कहा गया है कि मानव के नर जनन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। ये चार नंबर का प्रश्न है और इसमें एक अलावा, इसके अलावा भी है आव आवृत्त बीजी यानी कि एंजियोस्पर्म पुष्प के स्त्री केसर के अनुप्रस्थ काट का एक नामांकित चित्र बनाइए। दोनों में ही नामांकित चित्र बनाने हैं तो कोई भी एक चित्र बना देंगे, आपको नंबर पूरे मिल जाएंगे। और नन जनन नर जनन तंत्र की बात की जाए तो आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है नर जनन तंत्र। आपको बस यही चित्र बनाना है, ठीक है। ये चित्र ऐसे कुछ कुल मिला के बनाना है। यहाँ पे देखेंगे कि ये मूत्र नलिका है, यहाँ पे आ, क्या है, ये मूत्र नलिका है यहाँ पे, और ये मूत्राशय है, इससे ये जुड़ा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे ये वृषण है और यहाँ पे वृषण कोश है। यहाँ से शुक्रवाहिनियाँ यहाँ तक जाती है और उसके बाद यहाँ पे ये जाकर इससे मिल जाती है, जहाँ पे मूत्राशय और ये दोनों नलियाँ जाकर एक एक साथ मिलती है। यहीं पे प्रोस्टेट ग्रंथि है और यहाँ पे वृषण के साथ भी अधिवृषण भी पाया जाता है और ये मूत्रमार्ग है। आगे जाकर के ये हिस्सा शिश्न कहलाता है। ओके, और बस ये हो हो चुका है इसमें, और बहुत सारी चीज़ें इसमें नहीं है, बस लाइन से याद करेंगे सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। और अगर ये मुश्किल लग रहा है तो आवर्ती जो होता है, यहाँ पे जो स्त्री केसर की बात की गई थी, आवृतबीजी पुष्प का स्त्री केसर, तो यहाँ पे ये जो हिस्सा है ये स्त्री केसर ही है। हालांकि यहाँ पे पुष्पीय पादप में निषेचन क्रिया दोनों एक ही चीज़ होती है, ये स्त्री केसर भी और निषेचन क्रिया भी यहाँ पे होती है। ये चीज़ को अगर नहीं समझ में आता, ये ज़्यादा मुश्किल लग रहा है तो और जगह पे मिल जाएगा यही सेम चीज़। आप यहाँ पे पूरे पुष्प को देख सकते हैं, लेकिन आपको पूरा पुष्प नहीं बनाना, इतना सब कुछ नहीं बनाना, आपको खाली ये हिस्सा बनाना है कि ये जो पुष्पासन है, यहाँ पे डंडा निकला है और ये बाह्य दल है और ये अंतः दल है, ये दल कहलाते हैं। इसमें से ये जो निकला हिस्सा है ये पुंकेसर वाला, इसको नहीं बनाना है, आपको खाली पुष्पासन बनाना है और बाह्य दल बना देना है। और यहाँ पे दो नलिका ऐसे बढ़ा करके हिस्सा कटा हुआ हिस्सा बस दिखा देना है, ये हिस्सा बनाना है और ऊपर जाके मिला देना है। तो ये वाला हिस्सा जो होता है ये अंडा, ये बीजांड यहाँ पे अंदर होता है, ये अंडाशय पूरा होता है, ठीक है। और यहाँ पे ये अंडा, ये बीजांड है, ये अंडाशय है और ये ऊपर जो उठा हुआ हिस्सा है ये वर्तिका है और ये वर्तिका का अगला हिस्सा वर्तिकाग्र है जिस पर परागकण गिरे, गिरे हुए हैं। ये अंकुरित परागकण हैं जो आकर के सीधा एक बीजांड में मिल गया है। तो आपको खाली इतना सा हिस्सा, ये जिस पे उंगली रख रहे इतना सा हिस्सा आपको बना देना है और जो जो नाम हमने बताया बस उतना सा बना देना है, बस इतना काफ़ी है। ये सारी चीज़ें नहीं देखनी है। अगर स्त्री केसर अकेले बनाना है तो केवल बीच वाला हिस्सा बना देना है, ये सब लिखने की भी ज़रूरत नहीं है। खाली ये वर्तिकाग्र हो गया, ये वर्तिका हो गया, यहाँ पे अंकुरित परागकण हो गए हैं, और यहाँ पे बीजांड हो गया, और ये ये अंडाशय हो गया, और ये पुष्पासन हो गया, और एक बाह्य दल और एक दल बना देना है, इतना पर्याप्त रहेगा। अगला वाला प्रश्न जो है ग्यारह का खा नंबर प्रश्न है, ये भी चार नंबर का ही प्रश्न है। इसमें आपका कहा गया है कि किन्हीं दो पर आपको संक्षिप्त टिप्पणी देनी है, और सौर ऊर्जा प्राकृतिक संसाधन तो बहुत अच्छे अच्छ आसान से हैं, और नेफ्रॉन या वृक्काणु इस पर आप दे सकते हैं, या फिर अगर इनमें नहीं आ रहा तो यहाँ पे देख सकते हैं कि किन्हीं दो पर टिप्पणी दीजिए, और ये आपको दिखाई दे रहा है तीन, इनमें से किसी पे वायवीय वायवीय श्वसन और मानव हृदय का रुधिर प्रवाह और वन प्रबंधन, जो बड़े बड़े चीज़ें हैं उनको तो भाई आपको नहीं याद हो पा रहा था, कम से कम आसान से जो चीज़ें हैं उनको तो आप याद कर लीजिए। तो इनमें से जो चीज़ें हमको मिल पाती है आसान तरीके से आपको समझाने के लिए वो आपको बता देते हैं। तो यहाँ पे आपको वृक्क नलिकाएं या फिर नेफ्रॉन्स देखने को मिलता है, इसी को वृक्काणु भी कहा जाता है, ठीक है। तो प्रत्येक वृक्क में लगभग आठ से दस बारह लाख महीन लंबी तथा कुंडलित वृक्क नलिकाएं या नेफ्रॉन्स होती हैं। नेफ्रॉन्स वृक्क की संरचना के क्रियात्मक इकाई होती हैं। ये संयोजी ऊतक, रुधिर वाहिनियों, लसिका वाहिनियों तथा पेशी तंतुओं से दबे एवं फंस फंसे हुए पाए जाते हैं। तो ये सारी ये खाली इतनी चीज़ लिख देना ही आपको दो नंबर दिला देगा। या फिर आप सौर ऊर्जा के बारे में लिख सकते हैं। यहाँ पे सौर ऊर्जा आप देख सकते हैं, सूर्य की विकिरण से प्राप्त ऊर्जा सौर ऊर्जा कहलाती है। इससे ऊष्मा तथा प्रकाश प्राप्त होता है। सूर्य की सतह के अंदर नाभिकीय संलयन के द्वारा इस ऊर्जा का उत्पादन सूर्य ऊष्मा तथा प्रकाश के रूप में होता है। सौर ऊर्जा का केवल एक लघु भाग ही पृथ्वी के वायुमंडल की बाह्य परतों पर पहुंचता है। इसका लगभग आधा भाग वायुमंडल से गुजरते समय अवशोषित हो जाता है तथा शेष भाग पृथ्वी के पृष्ठ पर पहुंचता है। आप इतना सा लिख देंगे तो सौर ऊर्जा के बारे में आप मतलब आप लिख चुके हैं टिप्पणी और आपको दो नंबर मिल जाएंगे। या फिर आप प्राकृतिक संसाधन के बारे में लिख सकते हैं। पहले बात तो लिखेंगे वे पदार्थ जो मानव के लिए उपयोगी हों अथवा जिन्हें जिन्हें उपयोगी उत्पाद के रूप में रूपांतरित किया जा सके या जिनका उपयोग किसी उपयोगी वस्तु के निर्माण में किया जा सके संसाधन कहलाते हैं। और वे संसाधन जिन्हें प्रकृति से प्राप्त किया जाता है प्राकृतिक संसाधन कहलाते हैं। प्राकृतिक संसाधन में हवा, जल, मिट्टी, खनिज, जंतु, पादप के रूप में संग्रहित होते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। और प्राकृतिक संसाधन दो प्रकार के होते हैं, अक्षय संसाधन और क्षयशील संसाधन। तो इतना सा लिख देना ही आपको दो नंबर दिला देगा। या फिर इसके अथवा वाले हिस्से में आ जाते हैं जहाँ पे तीन प्रश्न थे, उसमें पहला था वायवीय श्वसन। तो ये रहा वायवीय श्वसन। इसमें यह आणविक ऑक्सीजन, यह आणविक ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है। ऑक्सीजन भोजन यानी ग्लूकोज अणु को पूर्णतः ऑक्सीकृत करके कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल में परिवर्तित कर देती है। इसमें अधिक मात्रा में ऊर्जा मुक्त होती है। यह प्रक्रिया कोशिका द्रव्य में शुरू होती है। इसके ग्लूकोज के एक अणु से अड़तीस एटीपी और छः कार्बन डाइऑक्साइड अणु बनते हैं। इसे निम्न समीकरण द्वारा दर्शाया जाता है और आप समीकरण लिखते हैं C six H twelve O six, ये ग्लूकोज है, प्लस सिक्स एक्स टू ओ, और यहाँ पे कुछ एंजाइम लगेंगे और पच्चीस से पैंतालीस डिग्री सेल्सियस तापमान लगेगा, तो छः कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और छः और जल बनेगा और इसके साथ में अड़तीस एटीपी या फिर छः सौ तिहत्तर किलो, किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। तो ये लिख देंगे, ये हो गया आपका वायवीय श्वसन, जिसे ऑक्सी श्वसन भी कहा जाता है। या फिर आप उसमें देख सकते थे कि मानव मानव हृदय में रुधिर प्रवाह था एक, तो मानव हृदय में रुधिर परिसंचरण वही प्रवाह है। यही पे आप एक टिप्पणी लिख सकते थे कि मानव शरीर के सभी अंगों में अनाक्सीकृत या अशुद्ध रुधिर अग्र एवं निम्न महाशिराओं द्वारा दाएं अनिल में आता है। इस प्रकार फेफड़े द्वारा ऑक्सीकृत या शुद्ध रुधिर बाह्य आलिंद में आता है। दोनों आलिंदों के रुधिर से भरने के बाद इसमें एक साथ संकुचन होता है, जिससे इनका रुधिर आलिंद निलय छिद्रों द्वारा अपनी ओर निलय में आ जाता है और इस प्रक्रिया में द्विवलय या त्रिवलन कपाट रुधिर को वापस आलिंदों में जाने से रोकते हैं। ठीक है, निलयों में रुधिर आने पर दोनों निलय संकुचित होते हैं, अतः दाएं निलय से अनास अनाक्सीकृत या अशुद्ध रुधिर फुफ्फुस महाधमनी फुफ्फुस महाधमनी द्वारा फेफड़ों में चला जाता है, जबकि बाएं निलय से ऑक्सीकृत रुधिर कैरोटिको या फिर दैहिक महाधमनी द्वारा संपूर्ण शरीर में पहुंचता है। इस प्रक्रिया में इस महाधमनी को तल में उपस्थित अर्धचंद्राकार कपाट रुधिरों को निलय में वापस जाने से रोकता है। ठीक, दैहिक महाधमनी कशेरुक दंड के नीचे महाधमनी पृष्ठ महाधमनी कहलाती है, जो कि कपाल एवं ग्रीवा के अतिरिक्त मानव शरीर के सभी अंगों में ऑक्सीकृत रुधिर पहुंचाती है। निलयों के संकुचन में के समाप्त होने पर आलिंदों में पुनः संकुचन प्रारंभ हो जाता है। इस प्रकार रुधिर का परिसंचरण लगातार होता रहता है। तो ये है हृदय में रुधिर परिसंचरण। इसके बाद वन प्रबंधन। तब आप वन में कुछ ऐसा, वन प्रबंधन में कुछ ऐसा लिख सकते हैं कि भूभाग पर प्राकृतिक रूप से स्वतः ही उगे बढ़ने वाले पेड़ पादपों, वृक्षों, झाड़ियों सघन आवरण को वन कहते हैं और यही इन्हें एक संसाधन माना गया है और इनकी रक्षा हमें करनी है। और यहाँ पे प्रबंधन, वन प्रबंधन के बारे में एकदम ठीक से नहीं दिया गया है, तो थोड़ा बहुत मिला के हम लिख सकते हैं कि प्राक पृथ्वी पर संपदा संपदाएँ और संसाधन सीमित मात्रा में है, तो हम लिखेंगे पृथ्वी पर वन सीमित मात्रा में है। मानव जनसंख्या में तीव्र वृद्धि के कारण वनों की मांग, पेड़ों की मांग बढ़ रही है, पेड़ों से संबंधित या फिर वनों से मिलने वाले पदार्थों की मांग बढ़ रही है। अब उनका उचित प्रबंधन सुनिश्चित करना ज़रूरी है और प्राकृतिक संपदाओं का यानी कि वनों का विवेकपूर्ण उपयोग किया जाना ज़रूरी है ताकि वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताएं तो पूरा करे और साथ ही अगली पीढ़ी के लिए बना रहे। और इसकी प्रबंधन, ठीक है, यह प्राकृतिक संसाधन संसाधनों का या फिर वनों का वितरण भी सुनिश्चित सुनिश्चित करता है और यही सारी चीज़ें वन प्रबंधन के अंतर्गत आती हैं। ठीक है, वनों से जी बनने वाली जो चीज़ें होती हैं उनका उपयोग कम करें, उन्हें पुनः प्रयोग करें और ठीक है, रिसाइकल पुनः चक्रण यानी पुनः प्रयोग, पुनः उपयोग करना, उसके पुनः आगे किसी कार्य में लगाना, पुनः उपयोग करना, ये सारी चीज़ें जो होती हैं वन प्रबंधन के अंतर्गत आती हैं। अगला बारहवां प्रश्न है, इसमें एक आवृतबीजी पौधे के नर जन अंग जननांगों का वर्णन कीजिए, यानी कि पुंकेसर के बारे में बात कर रहे हैं, उसके थोड़ा डिटेल में देना है। सात नंबर का क्वेश्चन है तो थोड़ा लंबा लिखना होगा। या फिर उसके अलावा है कि मानव में लिंग निर्धारण की विस्तार व्याख्या कीजिए। और अगर हम पुंकेसर की बात करें नर जनन, तो यहाँ पे आपको युग्म युग्मक जनन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको नर युग्मकों भित्ति दिखाई दे रही है, यानी कि परागकण का बनना, यानी कि इसी में सारे परागकण या परागकोश के बारे में कहा गया है। तो पुंकेसर प्रायः दो प्र, दो परागकोश उपस्थित होते हैं। इनके दो दो परागपुटों में परागकणों का निर्माण विशेष लघु बीजांडु मातृ कोशिका से होता है। यह अर्धसूत्री कोशिका विभाजन के द्वारा एक साथ चार कोशिकाओं का निर्माण करती हैं। चार कोशिकाओं का यह समूह चतुष्क कहलाता है और तथा चतुष्क की प्रत्येक कोशिका एक लघु बीजाणु बनाती है जो बाद में परागकण में बदल जाता है। परागकण परागपुट में बिखरे रहते हैं।
तो यहाँ पे परागपुट यानी परागकोश आपको दिखाई दे रहा है और चित्र आप बनाएंगे कि पुष्पासन बनाएंगे, बाह्यदल बनाएंगे, दल बनाएंगे और उससे निकलने वाला ये पुतांतु है और उसके ऊपर परागकोश रखा गया है, ये बनाएंगे। और ये आप भी बना, ये अंडाशय बना सकते हैं और ये वर्तिकाग्र बना सकते हैं। ये परागकोश, परागकण, इसी में ये आपका पुरुष जननांग या नर जननांग है जो एक पुष्पी पौधे में यानी फूल में ये होता है। अब आगे हम चलते हैं। अब यहाँ पे परागकण की संरचना आप लिखेंगे। परागकण वास्तविकता में पादप के नर पुष्पों युग्मकों भित्ति होते हैं। यह दो आवरणों से ढकी होती हुई एक कोशिका सदृश संरचना होती है। परागपुटों में ही इसका एकमात्र केंद्रक साधारण विभाजन द्वारा विभाजित होकर एक नलिका केंद्रक एवं दूसरा जनन केंद्रक बनाता है। अब जनन केंद्रक और इसके चारों ओर जीव द्रव्य का एक जनन कोशिका, जीव द्रव्य को जनन कोशिका कहते हैं। और परागकण में जनन कोशिका तथा केंद्र नलिका केंद्रक के बाहर उपस्थित दो आवरण निम्न हैं। तो बाह्यचोल होता है और अंतःचोल होता है जो पराग कोश के पर, पर ही होता है, परागकण के पास ही होता है, परागकण में होता है भैया। यह अत्यंत कठोर, खुरदरा और एवं क्यूटिन युक्त एस्पेरोपोलिन पोलिनिन नामक पदार्थ से बना आवरण होता है। विभिन्न पादपों में परागकण के आधार पर यह आवरण भिन्न भिन्न प्रकार के अनुकूलित होते हैं। बाह्य चोल विभिन्न प्रकार से अनुकूलित होने के साथ साथ एक समानता भी रखता है। इसके अनुसार सभी परागकणों में बाह्य चोल में एक या एक से अधिक जनन छिद्र होते हैं, जिससे परागकण परागण परागण के पश्चात पराग नलिका बाहर निकलती है। अंतःचोल की बात कर लेते हैं। यह बाह्य चोल के भीतरी भीतर जीव द्रव्य एवं केंद्रक अर्थात जनन कोशिका के बाहर अत्यंत पतली भित्ति सदृश आवरण होता है, जो कि पराग नलिका बनाने के लिए उत्तरदायी होता है। उक्त पूर्ण संरचना को नीचे दी गई चित्रों में देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको यह संरचना भी दिखाई दे रही है। इसी के साथ ये वाला हिस्सा ख़त्म होता है। मानव में लिंग निर्धारण वाला अगर आपको यहाँ पे लंबी व्याख्या करनी है तो वो ये रहा।
सभी जीवों में लिंग का निर्धारण मेंडल के नियमानुसार होता है। मनुष्य में लिंग निर्धारण प्रक्रिया युग्मनज युग्मक जनन के दौरान प्रारंभ होती है। युग्मक जनन में अर्धसूत्री विभाजन द्वारा अगुणित युग्मकों का निर्माण होता है। अर्धसूत्री विभाजन से निर्मित होने वाले प्रत्येक अंडाणु 22 दैहिक गुणसूत्र एवं एक लिंग गुणसूत्र होते हैं। स्त्री में बने हुए युग्मक सभी युग्मक अंड में 22 प्लस एक्स गुणसूत्र वाले होते हैं, जबकि पुरुष में दो प्रक, दो प्रकार के युग्मक शुक्राणु 22 प्लस एक्स या फिर तथा 22 प्लस वाई गुणसूत्र वाले बनते हैं। अब आप आगे देखेंगे, निषेचन के समय नर से प्राप्त शुक्राणु यक्स अथवा वाई गुणसूत्र वाला अंड से मिलता है। इसके फलस्वरूप बने युग्मनज युग्मक युग्मनज में क्रमशः चौवालीस प्लस यक्स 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 या चौवालीस प्लस यक्स वाई गुणसूत्र हो सकते हैं। इस प्रकार लिंग का निर्धारण निषेचन के समय शुक्राणु के गुणसूत्र द्वारा ही होता है, क्योंकि सभी मादा युग्मक अंड एक ही प्रकार का गुणसूत्र प्रारूप रखते हैं। यह प्रक्रिया अत्यंत ही सरल है और नीचे दिए गए संकरण रेखा चित्र के माध्यम से समझा जा सकता है। तो यहाँ पे नर जनन कोशिका है और यहाँ पे मादा जनन कोशिका है। इसमें चौवालीस प्लस एक्स वाई होते हैं, इसमें चौवालीस प्लस एक्स एक्स होते हैं। इसमें से अगर बाईस इधर निकले, बाईस इधर निकले, बाईस प्लस एक्स, बाईस प्लस वाई, और इसमें बाईस प्लस एक्स, बाईस प्लस एक्स होते हैं। और बाईस प्लस एक्स अगर बाईस प्लस एक्स से मिल जाते हैं तो यहाँ पे एक्स एक्स यानी कि पुत्री का जन्म होता है। और ठीक है, और अगर इसके वाले बाई चांस इस वाले एक्स से मिल जाएंगे फिर भी पुत्री का जन्म होगा। और ये वाई वाला अगर इस एक्स से मिलता है तो एक्स वाई यानी पुत्र होगा, इस वाई वाले का एक्स से मिलन होता है तो भी पुत्र होगा। ठीक है, चौवालीस प्लस एक्स वाई। तो इस प्रकार से आप कह सकते हैं। तो यहाँ पे नर जनन कोशिका, मादा जनन कोशिका, युग्मक, शुक्राणु, अंड, यहाँ पे अंड है, यहाँ पे शुक्राणु है। और तो ये जब मिलते हैं तो समयुग्मनजी लिंग गुणसूत्र, विषम युग्मनजी गुण लिंग गुणसूत्र, यहाँ पे विषम यानी कि अलग वाला है और ये सम माने एक समान वाला है। तो यहाँ पे मानव शिशु का लिंग निर्धारण यहाँ पे हो गया। आगे देखेंगे, उपरोक्त संकरण चित्र रेखा रेखा चित्र से यह स्पष्ट होता है कि स्त्री के युग्मनज जब पुरुष के बाईस प्लस एक्स गुणसूत्र के प्रारूप शुक्राणु से मिलती है तो सदैव पुत्री यानी कि मादा शिशु का जन्म होता है। और जब बाईस प्लस वाई गुणसूत्र प्रारूप वाले शुक्राणु से मिलती है तो सदैव पुत्र यानी कि नर शिशु का जन्म होता है। तो इस प्रकार से आपने ये देख लिया और इसके साथ ये पेपर होता है समाप्त, ये पेपर समाप्त होता है।